नमस्कार, मैं paranjoy guha thakurta. आज NewsClick में आप सबको मैं स्वागत कर रहा हूं। मुद्रास्फीति और ब्याज दर, इस दोनों में क्या संपर्क है? अर्थव्यवस्था, मौद्रिक नीति, ये बहुत सारे चीजें बहुत जटिल है, मगर जब मुद्रास्फीति, जब चीजों का मुद्रा या दाम बढ़ जाता है, हर गृहिणी का, हर व्यक्ति का, आपका मेरा, हर नागरिक का जेब काटते हैं। आज यही स्थिति है। ये क्या सच है कि भारतीय रिजर्व बैंक, जो अंग्रेजी में कहते हैं Bharat India Central Bank and Apex Monetary Authority, ये भारतीय रिजर्व बैंक को इनके गवर्नर के खिलाफ कोई आरोप लगाया कि आप गोरा आदमी को मदद कर रहे हैं? ये क्या संभव है? जी हाँ, ये सब कुछ भारतवर्ष में संभव। इस विषय के ऊपर तीन लेख Al jazeera ने प्रकाश किया, अभी अभी प्रकाश किया इन्होंने। और आज वो लेखक जो है मेरा साथ NewsClick के स्टूडियो में है और मैं स्वागत करना चाहता हूं Somesh Jha, The Reporters' Collective के साथ नौ साल पत्रकारिता कर रहे हैं, Business Standard, the Hindu, Bloomberg, Quint, ऐसे सारे संस्था में आपने काम किया। सोमेश जी, अगर आप संक्षिप्त में और सरल भाषा में NewsClick का दर्शक को समझाएंगे कि मैं जिस व्यक्ति के साथ सेंट स्टीफेंस कॉलेज में पढ़ा, Rajiv Mehrishi, जो आपका वित्त मंत्रालय में सचिव थे और बाद में उन्होंने सीएजी भी बन गया, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, ये भाई साहब उस समय का भारतीय रिजर्व बैंक का गवर्नर डॉक्टर रघुराम राजन को ऐसा क्यों आरोप लगाया कि आपका मौद्रिक नीति, आप ब्याज दर कम करने के लिए तैयार नहीं हैं, इसका फायदा विकसित देश को मिल रहा है, विकसित देश का नागरिक को मिल रहा है, एक तरह से आप गोरा आदमी को मदद कर रहे हैं। हम तो आश्चर्य हो गया आपका लेख पढ़ के, जिसमें आपने सूचना का अधिकार का कानून से बहुत सारे कागजें आपके पास मिला और इस विषय के ऊपर आपने एक नहीं तीन लेख Al jazeera में प्रकाश किया। ये जरा आप समझा दीजिए।
तो पहले मैं बताना चाहूँगा दर्शकों को कि mehngai की दरें जो होती हैं, सबसे ज़्यादा प्रभाव उसका जो पड़ता है एक आम नागरिक पे पड़ता है, क्योंकि जो आम नागरिक है उनकी जो सेविंग है उनके खाते में वो काफ़ी कम होती है एक middle class, एक वर्ग के नागरिक से अगर मध्य वर्ग के लोगों के लिए।
हाँ, मध्य वर्ग के लोगों के लिए, बिल्कुल बिल्कुल, उसका जो अपने पूंजी जो होते हैं, जो बचा के रखते हैं अपने
बिल्कुल, तो 2011, 12, 13 इस इस दौरान हमारी जो mehngai की दरें थी वो बहुत ज़्यादा थी। मैं ये भी कह सकता हूँ कि दुनिया में सब भारत की जो mehngai की दरें थी सबसे ज़्यादा थी उन देशों में थी जिनकी सबसे ज़्यादा mehngai की दरें थी उन दिनों में। तो जब 2014 में नई सरकार बनी तो उस समय एक अनाउंसमेंट किया गया बजट के दौरान Arun Jaitley जी ने कि हम उस समय के जो वित्त मंत्री थे उन्होंने उन्होंने यह घोषणा किया कि एक हम मॉनेटरी पॉलिसी, जिन्होंने बोला कि एक मॉडर्न मॉनेटरी पॉलिसी बनाना चाहते हैं, जिसका ये मतलब है कि भारत की जो मॉनेटरी पॉलिसी पॉलिसी थी, जिस पे मैं बाद में आऊँगा, उसको हम इस तरह से बनाएंगे कि हमारी mehngai की दरें को वो नियंत्रण रूप में कंट्रोल कर पाए।
उस समय का वित्त मंत्री क्या घोषणा किया उन्होंने? मतलब आप कह रहे हैं कि ये जो नया या आधुनिक मौद्रिक नीति आएगा वो मुद्रास्फीति के ऊपर अंकुश लगाएंगे, ठीक?
तो ये मौद्रिक नीति जब नई बनाई गई तो 2015 में एक साल के बाद राजीव महऋषि और रघुराम राजन, जब रघुराम राजन उस टाइम पे RBI के गवर्नर थे, Reserve Bank of India के गवर्नर थे, उन्होंने एक अग्रीमेंट साइन किया और उसमें ये कहा कि हम mehngai की दरों को नीचा करना चाहते हैं इस मॉनेटरी पॉलिसी के के साथ। वो कैसे होता है कि RBI, Reserve Bank of India का ये एक हमारे Economy में रोल है कि वो पैसे जितना फ्लो होता है Economy में उसको कंट्रोल करता है। तो वो कैसे करता है? वो एक इंटरेस्ट रेट सेट करता है। इंटरेस्ट रेट उस तरह से सेट करता है कि जो बैंक उससे आके बोरो करना चाहेगा RBI से, वो उस हिसाब से बोरो करे कि अगर RBI ने कम रेट पे उनको दे रहे हैं बैंक को तो वो ज़्यादा बोरो करेगा। अगर मैं अगर दरें बहुत ज़्यादा हैं, इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा है, तो बैंक कम उनसे बोरो करेगा।
जो अंग्रेजी में कहते हैं repo rate, हाँ, जो रीपर्चेसिंग ऑप्शन रेट, जिस ब्याज दर में बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक जो बैंकों का बाप है, उससे कर्ज लेते हैं।
repo rate, जिसको repo rate बोलते हैं। बिल्कुल। अगर तो अगर repo rate ज़्यादा रहता है तो इसका ये मतलब है कि Economy में पैसा बहुत कम जा रहा है। ये ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब बिजनेस बिजनेस जो लोग करते हैं वो बैंकों के पास जाते हैं पैसे लेने के लिए, तो उस टाइम पे वो हमेशा चाहते हैं कि कम से कम दाम में उनको पैसा मिले, जिससे कि वो आगे इस इस पैसों को यूज़ करके कुछ ना कुछ या तो मैन्युफैक्चर करें या फिर अपने धंधे को चलाएं।
अब क्या होता है कि ज़्यादा पैसे का ये भी मतलब होता है कि अगर ज़्यादा पैसे लोगों के हाथ में होंगे तो ज़्यादा खर्चा होगा, ज़्यादा खर्चा होगा तो इसका ये मतलब है कि उससे mehngai की दरें बढ़ सकती हैं, क्योंकि जितना खर्चा हो रहा है और जितना कारखानों से सामान आ रहा है उन दोनों के बीच में एक मिसमैच होता है, संतुलन नहीं बन पा रहा है।
हाँ, संतुलन नहीं है
तो आम आदमी बहुत ज़्यादा खर्च कर रहा है लेकिन कारखाने से उतनी जब सामान नहीं आ रहा है बाहर मार्केट में तो mehngai बढ़ जाती है उस समय। तो अब अगर repo rate ज़्यादा रहता है तो mehngai पे नियंत्रण रहता है बहुत अच्छे तरीके से। तो उस टाइम जब Arun Jaitley जी ने, जैसे मैंने बताया, एक घोषणा करी कि हम लोग mehngai की दरों को कम करना चाहते हैं, इस सरकार का एक ऑब्जेक्टिव है कि इस mehngai की दरों को कम करते हैं, तो इसको आगे बढ़ाते हुए रघुराम राजन और Rajiv Mehrishi ने एक एग्रीमेंट साइन किया और उसमें ये कहा गया कि mehngai की दरें हम कम करेंगे और अगर नहीं करता है RBI तो उसको हमें समझाना पड़ेगा एक लेटर के तौर पे, एक चिट्ठी के तौर पे, क्यों
और ये सार्वजनिक होगा, सब सबको मालूम पड़ेगा कि क्यों,
सब कुछ मालूम हुआ कि आपने क्यों आप mehngai की दरों को कंट्रोल नहीं कर पाए। तो जब ये 2015 में एग्रीमेंट साइन हुआ, उसके बाद रघुराम राजन जो कि गवर्नर थे, उन्होंने repo rate इस तरह से सेट करना शुरू किया कि mehngai की दरें कम होते रहे। 2015 में ही कुछ महीनों बाद जब रघुराम राजन ने एक अपने मॉनेटरी पॉलिसी मीटिंग में repo rate नहीं बढ़ाया, नहीं कम किया, जो कि सरकार बहुत चाहती थी कम करना, क्योंकि उस टाइम पे Economy
उस समय नाराज हो गए
उस टाइम सरकार नाराज हो गई।
और वित्त मंत्रालय में उस समय सचिव थे Rajiv Mehrishi, ठीक, और अपने नोट्स ये सब लिखा।
हाँ, हाँ जी बिल्कुल। तो राजीव तो Rajiv Mehrishi ने एक नोट बनाया, उसमें उन्होंने लिखा कि कैसे रघुराम राजन के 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 नेतृत्व में Reserve Bank of India अपनी repo rate इस तरह से बना रहा है कि वो बाहर के देशों को ज़्यादा मदद कर रहा है, ना कि अपने देश को। और और
यह यह बहुत गंभीर आरोप है,
बिल्कुल, क्योंकि आज तक कभी भी ऐसा नहीं हुआ है कि, क्योंकि उन्होंने रघुराम राजन का भी नाम लिया, उन्होंने एक इंस्टीट्यूशन को चैलेंज किया है कि Reserve Bank of India ये कर रहा है।
ऐसा भाषा कभी नहीं इस्तेमाल नहीं किया। और आप जब सवाल उठाया रघुराम राजन जी से, Rajiv Mehrishi जी खामोश इन लोग।
बिल्कुल बिल्कुल, हम लोगों ने इनसे सवाल पूछे लेकिन उनका कोई जवाब नहीं आया इसके ऊपर।
सुमेश, आप क्या कहने चाह रहे हैं कि भारतीय रिजर्व बैंक, बहुत सारे उनका नीति आते हैं, बहुत काम है। उस समय की गवर्नर रघुराम राजन जी, उसके बाद urjit patel जी भी थोड़ा बहुत ब्याज दर कम कर दिया था, मगर इन लोग सोचा कि भारतीय रिजर्व बैंक का एक बहुत बड़ा जिम्मेदारी है कि मुद्रास्फीति के ऊपर अंकुश लगाना। मगर सरकार चाह रहे थे कि ब्याज दर आप कम कर लीजिए। तो इसका मतलब क्या है कि वित्त मंत्रालय और narendra modi जी का सरकार एक तरह से बड़े बड़े जो उद्योगपति है, जिस जिसके पास कारोबार है, जो बड़े बड़े पूंजीपति है, उसको मदद करने के लिए ज़्यादा उत्साहित है या मुद्रास्फीति के ऊपर अंकुश लगाना जो हर नागरिक का जेब और हर व्यक्ति, हर गृहिणी के ऊपर असर पड़ता है।
बिल्कुल ये कह सकते हैं कि उस उस समय के दौरान उन ये अगर आप Rajiv Mehrishi का नोट इस आर्टिकल में देखेंगे तो उन्होंने ज़रूर ये बात बोली है कि बाहर के इन्वेस्टर्स को मदद करें, तो उनका पूरा ध्यान ये इसी इसी चीज़ पे था कि हमारे उद्योगपतियों को इसका फ़ायदा हो रहा है या बाहर के उद्योगपतियों को। तो वो चाहते थे कि यहाँ के उद्योगपतियों को फ़ायदा हो ना कि बाहर के, और इसलिए वो चाहते थे कि repo rate, ये दरें कम हों, लेकिन रघुराम राजन ने नहीं किया। तो ये एक बहुत ही बड़ा नोट Rajiv Mehrishi ने बाहर किया है।
Somesh ji, आपका लेख, तीन लेख आपने छप और छः तारीख के दिन आपका वो तीसरी लेख आए हैं और एक जगह में आपने लिखा कि ये जो झगड़ा एक तरह से वित्त मंत्रालय और भारतीय रिजर्व बैंक, ये इसमें नया नहीं है कुछ, ये पहले भी हुई है। फिर भी आपका लेख में हमको पढ़ने के लगा, पढ़ने के बाद हमें लगा कि इस तरह से झगड़ा और सब लिखित रूप में है, ये सबको आश्चर्य कर दिया। और सबसे बड़ा आपने आपका लेख में जो लिखा है वो भी हमारे कॉलेज के Rajiv Mehrishi से एक साल जूनियर थे शक्तिकांत दास जी, आज जो भारतीय रिजर्व बैंक का गवर्नर है, वो इतिहास पढ़ा था सेंट स्टीफेंस कॉलेज में। Rajiv Mehrishi भी इतिहास पढ़ा था, मैं अर्थ अर्थशास्त्र पढ़ा। जिस समय शक्तिकांत दास जी वित्त मंत्रालय में डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स का सचिव थे, जो जो आर्थिक कार्य विभाग में सचिव थे, उस समय कुछ कानून बनाया था जो देश के कानून है, और आज इस सरकार ने वो कानून का उल्लंघन कर रहा है। ये जरा समझा दीजिए।
तो 2016 में जो नया कानून बना था mehngai की दरों को कम करने के लिए, उसमें शक्तिकांत दास जी ने ही उस टाइम से जो आपने बताया कि सचिव थे वित्त मंत्रालय में, उन्होंने ही इस कैबिनेट नोट का एक लेखन किया था और ये बोला था कि अगर Reserve Bank of India इतना महंगाई की दरें तक नहीं ला पाता है, जो कि है दो से छः परसेंट का रेंज, अगर छः परसेंट सालाना महंगाई की दरें नौ महीने लगातार अगर नहीं रहती इससे कम छः परसेंट से नीचे, तो उस समय Reserve Bank of India को एक चिट्ठी लिखनी पड़ेगी सरकार को समझाते हुए क्यों ऐसा हुआ कि महंगाई की दरें वो नहीं आ, कम कर पाए और ऐसा क्यों है कि, और ऐसा क्या करेंगे Reserve Bank of India कि महंगाई की दरें वापस कम आ जाए अगर वो बहुत ज़्यादा है तो। तो ये चिट्ठी रिजर्व बैंक को एक हफ, एक महीने के अंदर लिखनी लिखनी होती है, नौ महीने अगर वो नहीं कर पाता है, वो inflation की जो टारगेट है उसको मीट नहीं कर पाता है।
वो लक्ष्य मीट नहीं कर पाया, फिर भी क्यों नहीं चिट्ठी लिखा?
तो 2020 में जब नौ महीने ऐसा हुआ कि महंगाई की दरें कम नहीं हुई, छः परसेंट से ऊपर रही, तो सरकार ने एक नोट बनाया। एक नोट बना के ये बोला, तब तक शक्तिकांत दास RBI गवर्नर बन गए थे। आ, उस टाइम पे, आ, उस समय सरकार ने एक नोट बनाया जिन्होंने जिस नोट में उन्होंने बोला कि क्योंकि अप्रैल से अप्रैल, मई और जून ये तीन महीनों के दौरान जब ये दरें आई थी महंगाई की, तब हम लोगों ने जो डेटा कलेक्शन हुआ था, लॉकडाउन हुआ, तो हम ढंग से नहीं कर पाए, तो इसकी वजह से उन्होंने एक एक्सक्यूज़ बनाया, एक बहाना बनाया।
ये बहाना है या कानून में छूट है? जो अंग्रेजी में आप कहेंगे लूप होल या एस्केप क्लॉज, आपको रास्ता दिखा दिया कानून का उल्लंघन का।
तो कानून में ऐसा कुछ लिखा नहीं है, लेकिन ये ये रास्ता बनाया गया क्योंकि दरअसल सरकार का एक बहुत बड़ा एक एक सबसे बड़ा कंसर्न ये था कि जो repo rate है जो हम अभी डिस्कस कर रहे थे, वो इंटरेस्ट रेट बढ़ा ना दे Reserve Bank of India. अगर वो बढ़ा देगा तो फिर कारोबार उससे पैसा नहीं ले पाएगा बैंकों से, और ये सरकार के लिए सही नहीं है। और इस चक्कर में उन्होंने एक नोट बनाया, एक एक चिट्ठी लिखी फिर से एक शक्तिकांत दास को बोलते हुए कि आपको ज़रूरत नहीं है हमें चिट्ठी लिखने की, क्योंकि वो जो डेटा निकाला था तीन महीने का वो सही नहीं है, तो आप मत लिखिए चिट्ठी।
सरकार अपने आप का आंकड़ा मुद्रास्फीति के ऊपर, उसके ऊपर प्रश्न चिन्ह उठा रहे, संदेह कर रहे अपनी सरकार अपनी सूचना के ऊपर। ये बड़ा आश्चर्य चीज है।
तो अब हुआ ये कि वित्त मंत्रालय ने ये नोट लिखा, लेकिन जो स्टैटिस्टिक्स मिनिस्ट्री है जो कि ये ये जो डेटा निकालती है,
हाँ, जो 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 inflation का डेटा है, जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, जो उपभोक्ता के लिए जो सूचकांक और थोक मूल्य सूचकांक, होलसेल प्राइस इंडेक्स, हाँ जी,
बिल्कुल, तो वो उन्होंने बिल्कुल उन्होंने मना किया वित्त मंत्रालय को कि नहीं, हम नहीं मानते कि ये ये जो डेटा है इसमें कुछ खराबी है, ये सही था, हम लोगों ने सही डेटा निकाला है। लेकिन उसके बावजूद भी वित्त मंत्रालय ने Reserve bank of India को एक चिट्ठी में लिख के बोला कि ये जो ये जो डेटा है वो सही नहीं था, तो आप हमें चिट्ठी मत लिखिए, हमें मत समझाइए आप क्यों नहीं mehngai की दरें कम कर पाए।
सुमेश जी, वक्त हमारे पास इतना नहीं है आज। मेरा आखिरी सवाल कि जिस तरह हम देख रहे हैं भारतीय रिजर्व बैंक का नीति, वित्त मंत्रालय का नीति, सरकार की नीति, भारतीय रिजर्व बैंक का जो भी गवर्नर है, बहुत कुछ निर्भर करते हैं गवर्नर साहब का ऋण, उसमें कितना शक्ति है या कितना कमजोर है। मेरा कहना है कि भारतीय रिजर्व बैंक का स्वाधीनता, the autonomy of the Reserve Bank of India depends a lot on the spine of the governor. कि ये बात से आप मेरे साथ सहमत है?
बिल्कुल, क्योंकि ये हर भारत ही नहीं हर जगह देखा जाता है कि दोनों का अपना अपना रोल है Economy चलाने में। सरकार चाहती है कि वहाँ पे जितना भी ग्रोथ हो, जितना लोगों को कारोबार चले उतना अच्छा है, और यहाँ पे रिजर्व बैंक हर एक हर एक देशों का ये चाहता है कि mehngai की दरें किसी तरह कम रहें अपने मॉनेटरी पॉलिसी के साथ। तो अगर ये दोनों का मिलान हो जाए तो वो हर बार सही नहीं है, क्योंकि वो एक बीच में एक दीवार आनी ज़रूरी है जिससे कि दोनों अपने अपने तरीके से काम करते रहे।
मैंने कहा आखिरी सवाल, एक और सवाल रह गया हमारा। जिस तरह से नीति भारत सरकार ने कर रहे हैं, वित्त मंत्रालय कर रहे हैं, भारतीय रिजर्व बैंक कर रहे हैं, आप क्या समझते हैं हमारे देश के जो अमीर लोग हैं और जो गरीब लोग हैं, इन दोनों के बीच जो दुराई हम देख रहे हैं, इनइक्वालिटीज जो देख रहे हैं, वो बढ़ रहे हैं। इसका एक कारण है जिस तरह से हमारे देश का जो अर्थव्यवस्था, जिस तरह से आर्थिक नीति, मौद्रिक नीति तैयार हो रहे हैं, इसके इसके बारे में आप कुछ कहिए। और अगर NewsClick का दर्शक को भी आप कुछ कहने चाहेंगे आपके लेख के बारे में, आप बात कीजिए।
तो अभी हम जो देख रहे हैं कि mehngai की दरें फिर से बढ़ रही हैं, क्योंकि अभी जो आप देखा जाए कि रशिया और यूक्रेन के बीच में जो हो रहा है उसके बाद भी mehngai की दरें हर जगह बढ़ रही हैं, भारत में भी बढ़ रही हैं और बाहर बाहर भी बढ़ रही हैं। तो बाहर के जो जितने भी ये सेंट्रल बैंक्स हैं जो कि पैसा कंट्रोल करते हैं वहाँ पे, वो लोग अब अपने दरें बढ़ा रहे हैं, इंटरेस्ट रेट्स बढ़ा रहे हैं, क्योंकि वो चाहते हैं कि कि mehngai की दरें कम रहें। लेकिन दिल्ली दिल, भारत में ये नहीं नहीं हो रहा है।
आपने देखा साढ़े चार महीना आपने पेट्रोल डीजल का कीमत नहीं बताया, रसोई गैस का नहीं बढ़ाया, चुनाव खत्म हो गया, और लगातार बढ़ रहे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल, तो तो ये ज़रूर हो रहा है कि एक डिस्कनेक्ट ज़रूर है कि भारतीय रिजर्व बैंक नहीं समझ पा रहा है कि कि कैसे mehngai की दरें कम करना उसके लिए सबसे बड़ा प्राथमिक ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, ना कि ना कि सरकार के साथ मिलके ग्रोथ देखना।
ग्रोथ वर्सेस inflation.
हाँ जी, हाँ जी, ये क्लासिक हमेशा लड़ाई रहती है दोनों रिजर्व बैंक किसी भी देश में और सरकारों के बीच में, लेकिन यहाँ पे वो देखने को नहीं मिल रही है क्योंकि दोनों साथ हैं।
धन्यवाद सोमेश जी। मैं न्यूज़क्लिक का हर दर्शक को कहूँगा कि आप इनका लेख पढ़िए जरूर, बारीकी से पढ़िए, लंबा लेख है, तीन लेख है, Al Jazeera में आए हैं, और आप ये लेख पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि भारत सरकार का अलग-अलग जो संस्था है, वित्त मंत्रालय है, भारतीय रिजर्व बैंक है, तालमेल नहीं है इन दोनों के बीच, ठीक तरह से काम नहीं कर रहे और इसका असर पड़ रहा है आम नागरिक के ऊपर, मुद्रास्फीति के ऊपर, गरीब की जेब काट रहे हैं। इस विषय के ऊपर हम और भी बातचीत करेंगे। सोमेश जी का एक और लेख आए हैं और वो भी बहुत ही लंबा लेख है, कैरवैन मैगजीन, कारवा मैगजीन में आए निर्मला सीतारामन हमारा वित्त मंत्री, वित्त मंत्री जी के ऊपर। इस विषय के लिए हम सोमेश जी को दोबारा बुलाएंगे न्यूज़क्लिक, और ज़रूर पढ़िए उनके लेख और देखते रहिए न्यूज़क्लिक। बटन दबाइए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार, धन्यवाद।